बात करते हैं कंडीशंस की कि कौन-कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनके अंडर में आप प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करवा सकते हैं। कई यहाँ पर चार ऐसी कंडीशंस हैं जिनके अंडर में आप प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करवा सकते हैं या फिर induced abortion करवा सकते हैं। तो यहाँ पर जो फर्स्ट कंडीशन है वो है मेडिकल कंडीशन। जो फीमेल है वो अगर प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करती है तो उसके लाइफ जो है, उसकी लाइफ जो है काफ़ी ख़तरे में आ सकती है, उसकी लाइफ के लिए डेंजरस हो सकता है और उसकी जो मेंटल और फिजिकल हेल्थ है वो अफेक्ट हो सकती है, उसमें इंजरी हो सकती है। तब उस कंडीशन में जो फीमेल है वो प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करवा सकती है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो सेकंड कंडीशन है वो है यूजेनिक। यूजेनिक में क्या है कि जो जिस बच्चे का जन्म होने वाला है, जो बच्चा बॉर्न होने वाला है वो सीरियस हैंडीकैप के साथ बॉर्न होने वाला है, उसमें कई सारी फिजिकल और मेंटल एबनॉर्मलिटीज़ होने वाली हैं, तब उस कंडीशन में भी आप प्रेगनेंसी को लीगली टर्मिनेट करवा सकते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो थर्ड जो कंडीशन है वो है ह्यूमैनिटेरियन। ह्यूमैनिटेरियन में क्या है कि जो प्रेगनेंसी कंसीव हुई है वो किसी रेप के कारण कंसीव हुई है, मतलब किसी फीमेल का अगर रेप हुआ है तब उस कंडीशन में प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है, तब तब भी जो है आप लीगली प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करवा सकती हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो फोर्थ जो कंडीशन है वो है फेलियर ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस। कई सारी ऐसी कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस होती हैं जिनके फेल होने के कारण अगर प्रेगनेंसी कंसीव हुई है तो उस कंडीशन में भी लीगली प्रेगनेंसी को आप टर्मिनेट करवा सकते हैं। ओके।